नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारत ने आज एक ऐसा बड़ा फैसला लिया है जो चीन को काफ़ी ज़्यादा चिंता में डाल सकता है। और ये भारत ने फैसला इस हिसाब से लिया है क्योंकि अब भारत को लगने लगा है कि जो ये चीन और भारत का टेंशन है ये काफ़ी लंबा चलेगा और चीन इसमें कुछ वॉयलेंस भी कर सकता है, क्योंकि अब अमेरिका पूरी तरीके से उतर चुका है चीन के खिलाफ। यहाँ तक कि उसने जो रूस के खिलाफ जो ट्रूप्स डिप्लॉय कर रखे थे यूरोप में, वो भी वहाँ से हटा लिए हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अब ध्यान अमेरिका का वो चीन पर है, जिससे चीन मतलब कि वहाँ से टेंशन राइज कर, हटाने के लिए अमेरिका से, तो भारत वाले जो बॉर्डर है वहाँ पर टेंशन बढ़ा सकता है। इसलिए भारत ने एक तो सेफ साइड खेला है, दूसरा चीन का जो पुराना कंसर्न था भारत के साथ वो भारत ने बिल्कुल दरकिनार कर दिया है और चीन को एक बड़ा झटका दिया है, जिससे कि जो चीन भारत के साथ माइंड गेम खेल रहा था, अब भारत ने रिटेलिएट करने की सोची है कि अब हम माइंड माइंड गेम खेलेंगे चीन के साथ में। तो ऐसा कौन सा फैसला लिया है उसके बारे में आपको डिटेल से बताता हूं। तो चलो इस वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, चीन का जो भारत के साथ जो कंसर्न रहा है पिछले दो सालों में, उससे पहले मतलब कि भारत कंसर्न रहता था चीन के बारे में, लेकिन अब पिछले दो सालों से हो रहा क्या है, अब उल्टा हो रहा है, चीन चिंतित रहता है भारत के बारे में। तो अब सुन लीजिए पूरी कहानी है क्या। तो हुआ क्या कि जब से डोकलाम का स्टैंड ऑफ हुआ तो भारत को मतलब कि इस बात का एहसास हो गया कि भारत को बहुत ज़्यादा हैवी कनेक्टिविटी बनानी पड़ेगी चीनी सीमा पर। तो इसलिए भारत ने एक पूरा खाका तैयार किया इसका और उस प्लान को लागू करना शुरू कर दिया। और इस साल के जनवरी तक आपको बताऊं कि सत्तर प्रतिशत तो भारत ने सड़कें वो कंप्लीट कर ली थी चीनी सीमा पर। और लेकिन उसके बाद चीन ने कुछ कंसर्न जताना शुरू किया, जी आप तो मतलब कि डिस्प्यूटेड जो रीजन है वहाँ पर भी सड़कें बना रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं, वैसा कर रहे हैं। तो उस समय भारत ने थोड़ी इसकी गति स्लो कर दी और जिससे कि चीन के साथ कोई नया विवाद ना खड़ा हो। लेकिन चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। जी हाँ, इसलिए भारत को यह फैसला लेना पड़ा। हरकतों से कैसे कि एक तरफ तो चीनी जो सेना है वो भारत के साथ चाहती है कि पीसफुली जो ये मतलब कि लद्दाख में चल रहा है स्टैंड ऑफ ये रिजोल्व हो जाए, लेकिन दूसरी तरफ अपनी मीडिया के द्वारा भारत को बार बार पोक करवा रही है। तो भारत ने अब रिटेलिएट करने की सोची है। कैसे? भारत ने चीन के सारे कंसर्न को जो सड़कों को लेकर दरकिनार कर दिए हैं और साफ कह दिया कि जो भारत के कब्जे वाला इलाका है वहां पर सड़कें जारी रखेंगे और इसके अलावा इसके लिए दस प्रतिशत बजट बढ़ा दिया है और जो ये पैसा अलग से दिया जाएगा, ये जो मतलब कि चीनी सीमा पर, भारत चीन सीमा पर जो ट्रूप्स हैं उन्हें डायरेक्ट दिया जाएगा, जहां पर वो चाहते हैं कि भाई यहाँ पर हमें छोटा पुल बनाना है, बड़ा पुल बनाना है, कि यहाँ पर सड़कें बनानी है, उन्हें डायरेक्टली एलोकेट कर दिया जाएगा। और इतना ही नहीं, आने वाले समय में भारत इस एक्सपेंडिचर को बहुत तेजी से कहा जा रहा है कि आगे भी बढ़ा सकता है, क्योंकि देखिए अब ये बिल्कुल साफ हो चुका है कि चीन की मंशा नहीं है जल्द ही इसे रिसोल्व करने की, क्योंकि अगर रिसोल्व होना ही होता तो ये जो परसों मीटिंग हुई थी उसमें रिसोल्व हो जाना, भारत और जो चीन के जो सैन्य अधिकारी बैठे तभी रिसोल्व ये हो जाना था। लेकिन चीन का मकसद ये है नहीं, चीन का मकसद है कि इसे लंबे समय तक लेकर जाना, और जब चीन पर पूरी दुनिया का हैवी प्रेशर अभी आना बाकी है, जी हाँ अभी पूरा प्रेशर नहीं आया है, जैसे कोरोना वायरस थोड़ा खत्म होगा तब पूरी दुनिया जब इन पर प्रेशर डालेगी और अपना डैमेज का पैसा मांगेगी, तब इन पर ज़्यादा प्रेशर आएगा और तभी ये उस प्रेशर को वहाँ से रिलीज करने के लिए भारतीय सीमा पर प्रेशर बढ़ाएंगे, जिससे कि पूरी दुनिया का ध्यान वहाँ पर जाए। तो ये चीन की जो टैक्टिक है, भारत इसे नाकाम करने में लगा पड़ा है। हालांकि युद्ध मुझे नहीं लगता 99% चीन भारत से युद्ध लड़ेगा भी, क्योंकि वो अफोर्ड भी नहीं कर सकता, उसकी इकोनॉमी डेवास्टेट है इस समय, तो कोई भी चांस नहीं है कि चीन भारत से ही कोई युद्ध लड़े। हालांकि इस पर आपका क्या कहना है, क्या भारत ने बिल्कुल सही समय पर सही डिसीजन लिया है? मेरे हिसाब से बिल्कुल सही समय पर सही डिसीजन है और इससे चीन को एक जो रिटेलिएट करना चाहता है भारत, जो हिट करना चाहता है वो भी मिलेगा। तो आप इस पर अपना कमेंट जरूर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching video.